हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, आज के वीडियो में हम बात करेंगे भेद्यता या असुरक्षा के बारे में, जिसको कि Vulnerability भी बोलते हैं। तो Vulnerability क्या होती है? तो किसी विपत्ति के फलस्वरूप जिस सीमा तक समाज के प्रभावित होने की संभावना है, उसे उस समाज की असुरक्षा कहते हैं। मतलब कोई विपत्ति ऐसी हो सकती है जो कुछ हद तक प्रभावित करे, कोई विपत्ति इस प्रकार की हो सकती है कि बहुत ज़्यादा प्रभावित कर दे। तो ये जो है समाज की असुरक्षा कहलाती है। समाज में असुरक्षा, गरीबी, सूचना की कमी, दयनीय रहन सहन, अपर्याप्त सुरक्षा उपाय या इत्यादि के कारण उत्पन्न होती है। जैसे मान लीजिए, सपोज करिए कोरोना एक बीमारी थी जिसके बारे में सब आप जानते हैं। अब वो किसी ऐसे देश में फैल जाए जहाँ पे सारी चिकित्सा सुविधाएँ सब ए वन क्वालिटी की हैं, हॉस्पिटल्स में सब अरेंजमेंट्स हैं, तो वहाँ के लोगों के लिए वो ज़्यादा मतलब असुरक्षित नहीं होगी। लेकिन अगर ऐसा कोई देश है जहाँ पे गरीबी है, वहाँ पे संसाधन नहीं है, तो वहाँ पर जाकर के वो बहुत ज़्यादा समाज को प्रभावित करेगी। तो इस हिसाब से उसको भेद्यता या असुरक्षा के बारे में मतलब बात करी जाती है। अब असुरक्षा को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से होते हैं? तो पहला भौतिक कारक होता है। समुद्र तटीय क्षेत्र में घास फूस से बने मकान चक्रवात आने पर पूर्णतया असुरक्षित हैं। मतलब एक तो समुद्र के तट पे बने हैं, यानी कि हवाएं चलने की संभावना ज़्यादा है, और उसके बाद उसको घास फूस से बना रखा है, यानी कि जानबूझ के कमज़ोर बना रखा है, तो ये पूरी तरह से असुरक्षित है। जबकि ईंट से बने मकानों पर चक्रवात का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। दूसरी ओर भूकंप के समय ईंट के मकान पूरी तरह से धराशायी हो जाते हैं, अर्थात भूकंप में ईंट के मकान भेद्य या असुरक्षित होते हैं, जबकि घास फूस के मकान उस समय भूकंप के समय सुरक्षित रहते हैं। घास फूस के या लकड़ी के मकान उनसे ज़्यादा नुकसान जो है वो नहीं होता है। अतः किसी संरचना को सभी आपदाओं में भौतिक रूप से सुदृढ़ होना चाहिए। दूसरा, आर्थिक और सामाजिक कारण भी होते हैं। आर्थिक एवं सामाजिक रूप से कमजोर तथा पिछड़े लोग आपदाओं के प्रति ज़्यादा असुरक्षित होते हैं, क्योंकि वे गांवों के निचले इलाकों में रहने के लिए बाध्य होते हैं, जहां पर बाढ़ वगैरह आने की हमेशा संभावना होती है। उनके मकान पक्के नहीं होते हैं, उनके पास असुरक्षित शरणस्थली, शिक्षा, जागरूकता एवं संसाधन जुटाने की क्षमता नहीं होती है। उनके पास सीमित संसाधन होने के कारण आपदा का सामना करने की क्षमता नहीं होती है। इसी कारण भारत जैसे विकासशील देश में आपदा के कारण व्यापक विनाश होता है, जबकि विकसित देशों में आपदा का सामना करने की क्षमता काफ़ी अधिक पाई जाती है। आपने देखा होगा कि कई ऐसे देश हैं जहाँ पे पूरा शहर तक बर्बाद हो जाता है आपदा में, लेकिन फिर भी जो है वो उठ खड़ा होता है वापस। कई कई जगह ऐसे हैं कि ऐसे ऐसे चक्रवात आते हैं, इतनी तेज़ हवाएं चलती हैं कि मतलब घर तक उड़ जाएं, लेकिन उन लोगों ने अपने घरों के नीचे मतलब ज़मीन में गड्ढा खोद के और वहाँ पे सुरक्षित स्थान बनाए हुए हैं, ताकि कैसी अगर इस तरह की स्थिति आए कि हवा तेज़ चले या चक्रवात आए तो वो उसमें सुरक्षित रहते हैं पूरी तरह से। तो ऐसी जगहों पे जो है वो सामान का नुकसान तो हो सकता है, माल का नुकसान हो सकता है, लेकिन जान का नुकसान जो है वो नहीं होगा। तो वो लोग इस तरह से सरवाइव कर जाते हैं। और जो गरीब देश हैं, अब तो भारत उतना गरीब नहीं रहा, लेकिन और जैसे देश हैं गरीब तो वो तो बिल्कुल ही उस कंडीशन में दूसरों की सहायता पर निर्भर हो जाते हैं। फिर उम्र और लिंग का भी फ़र्क पड़ता है। किसी भी आपदा के समय हुई विनाश लीला में यह देखा गया है कि गर्भवती एवं दूध पिलाने वाली महिलाएँ, बच्चे, वृद्ध पुरुष किसी आपदा के समय स्वस्थ पुरुषों की तुलना में अधिक असुरक्षित होते हैं, क्योंकि ये अपना बचाव खुद नहीं कर सकते हैं, ये दूसरे पे आश्रित रहते हैं। भूकंप एवं चक्रवात के समय मरने वालों में महिलाओं, बच्चों एवं वृद्ध पुरुषों की संख्या काफ़ी अधिक होती है। इसलिए आपने देखा होगा कभी भी कोई विपत्ति आती है तो इन लोगों को, यानी कि बच्चों को, वृद्ध पुरुष को और महिलाओं को सबसे पहले वहाँ से निकाला जाता है, क्योंकि ये लोग जो हैं ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं। इसके बाद देखते हैं जनसंख्या वृद्धि। जनसंख्या वृद्धि से ही जो है वो गरीबी बढ़ती है। गरीबी बढ़ने से लोग रोजगार प्राप्त करने हेतु शहरों को भागते हैं और ऐसे इलाकों में रहने के लिए बाध्य हो जाते हैं जिनमें आपदा आने की अत्यधिक संभावना होती है। जैसे मजदूरी करने के लिए आप शहर में गए, अब शहर में आप कम पैसे का मकान भी चाहते हैं तो वो ज़ाहिर सी बात है ऐसी जगहों पर रहने के फिर विवश हो जाते हैं जहाँ पे थोड़े ही एरिया में कई सारे लोग रहते हैं, चार चार पाँच पाँच छः छः लोग जो हैं वो एक एक चाल में एक एक झोपड़ी में रहते हैं। तो जब कोई विपत्ति आएगी तो ऐसे लोग जो हैं सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं उस टाइम पे। फिर असुरक्षित क्षेत्र में बस्ती, पहाड़ी क्षेत्र भूकंप एवं भूस्खलन से पूर्णतया असुरक्षित होते हैं। निचले इलाकों में बाढ़ की हमेशा संभावना बनी रहती है, तो यहाँ भी लोगों को जो है ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। देखिए अब बात आती है आक्रमण की गति, स्पीड ऑफ ऑनसेट। आक्रमण की गति के आधार पर आपदा दो प्रकार की होती है, तीव्र और धीमी। तीव्र वो होती है तो बिना किसी पूर्व चेतावनी के बहुत जल्दी आ जाती हैं, अत्यंत सूक्ष्म समय में ही विनाश दिखाई देता है। जैसे भूकंप आपने देखा होगा, सुनामी देखा होगा। भूकंप का तो नहीं पता लग पाता, सुनामी का तो खैर तब भी पता लग पाता है। भूस्खलन का कतई पता नहीं लग पाता है, पहाड़ी क्षेत्रों में होता है। कई कई बार देखा गया है वाहन वगैरह सब इसके नीचे दब जाते हैं। अब आजकल सोशल मीडिया इतना बढ़ गया है तो आपको हर चीज़ के एग्जाम्पल के रूप में वीडियो भी दिखाई देने लगते हैं। अत्यंत सूक्ष्म समय में विनाश दिखाई देता है। ऐसी आपदाओं में जीवन और संपत्ति बचाने के लिए कोई समय नहीं होता है। सुनामी में तो थोड़ा बहुत जैसे मछुआरों को बता दिया जाता है कि आप लोग ना जाएँ या तटीय इलाकों से वापस आ जाएँ, इधर की तरफ वापस मतलब अंदर की तरफ आ जाएँ, तो इसमें तो कुछ हद तक वो हो जाता है, लेकिन भूकंप और भूस्खलन में तो कुछ नहीं कर पाते।
धीमी आपदाओं में क्या होता है? कुछ आपदाएँ जो हैं वो धीरे धीरे आती हैं। ऐसी आपदाओं के आने पर जीवन एवं संपत्ति दोनों को बचाने का पर्याप्त अवसर रहता है। हम सुरक्षा उपाय अपनाकर आपदा के प्रभाव को कम कर सकते हैं। जैसे कोरोना बीमारी थी तो पता था सबको कि हाँ भाई ये आएगी एक न दिन देश में, तो थोड़े बहुत इंतजाम जो है वो, अब चूँकि पहली बार हुई थी ऐसी बीमारी, महामारी फैली पिछले सौ साल में, तो इसलिए थोड़ा सा लोगों को नहीं पता था, लेकिन अब लोग जो हैं वो मतलब बिल्कुल एकदम तैयार हैं। आप देखिए जो मास्क उस समय चालीस, पचास, अस्सी, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ में बिकता था, आज की डेट में वही मास्क आपका पाँच पाँच रुपए का बिक रहा है। तो इसलिए अब हम लोग जो है उस तरीके के खतरे से निपटने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। फिर इसके बाद बात आती है खतरा क्या होता है। किसी क्षेत्र में विशिष्ट तीव्रता की आपदा के कारण संभावित हानियों जैसे मृत्यु, घायल, संपत्ति, आर्थिक कार्यकलाप आदि की माप को खतरा कहते हैं। जब विपत्ति का तीव्रता उच्च हो जाए तथा क्षेत्र की भेद्यता भी अधिक हो, तब उस क्षेत्र में आपदा का खतरा भी जो है वो काफी अधिक हो जाता है। जैसे यहाँ पे ये फॉर्मूला एक लिखा है नीचे, आपदा का खतरा इज इक्वल टू विपत्ति इंटू भेद्यता अपॉन क्षमता। क्षमता को पहले डिफाइन कर लेते हैं, नीचे लिखा हुआ है किसी समाज द्वारा किसी विपत्ति के प्रभाव को कम करने के लिए किए गए उपायों एवं व्यवस्थाओं को की सामर्थ्य को ही समाज की क्षमता कहते हैं। जैसे मान लीजिए सपोज करिए सुनामी आने वाला हो और पता लग जाए कि दो दिन बाद सुनामी आएगा, तो आप जो है जनता को जो किनारे किनारे है समुद्र के, उसको आप बुला करके दो चार किलोमीटर पीछे और स्कूलों में, कॉलेजों में और यहाँ पर उसको व्यवस्थापित कर दें, वहाँ पे उनका खाना आना बनने लगे, तो ये आप इसके अंदर क्षमता है कि आप इस चीज़ को जो है वो हैंडल कर सकते हैं। तो अगर क्षमता ज़्यादा होगी तो आपदा का खतरा भी आपके लिए कम हो जाएगा। ये inversely proportional to each other है, ठीक है ना। और अगर विपत्ति और भेद्यता ये तो खैर जो है वो आपदा की खतरा को बढ़ाएँगे ही बढ़ाएँगे, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो देखिए जब विपत्ति की तीव्रता उच्च हो ये और क्षेत्र की भेद्यता भी अधिक हो तो खतरा भी अधिक हो जाता है। लेकिन अगर हल्की विपत्ति एवं कम भेद्यता की स्थिति में आपदा की खतरा कम हो जाएगा, ठीक है ना। आपदा के खतरे को निम्न सूत्र से ज्ञात करते हैं। अब जैसे जो विकसित देश हैं वहां पे क्या है, वहां पे जैसे जापान है, भूकंप आता है, कुछ नहीं कर पाते वो लोग, लेकिन उन्होंने क्षमता विकसित इतनी कर ली है कि विपत्ति और भेद्यता ज़्यादा होने पर भी क्षमता उनकी ज़्यादा है, इसलिए आपदा का खतरा उनके लिए कम हो जाता है। तो इसलिए इस हिसाब से आप इस मामले को याद कर सकते हैं। कुछ उदाहरण भी दिए हुए हैं इससे रिलेटेड कि भारत में 70 परसेंट से अधिक कृषि योग्य भूमि सूखाग्रस्त है, कृषि योग्य भूमि का 12 परसेंट भाग बाढ़ग्रस्त रहता है, कृषि योग्य भूमि का लगभग 8 परसेंट भाग चक्रवात से प्रभावित रहता है, भारत की कुल भूमि का 60 परसेंट भाग भूकंप संभावित क्षेत्र में आता है, कश्मीर एवं उत्तर पूर्व का क्षेत्र आतंकवाद एवं युद्ध की संभावनाओं से ग्रसित है। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो आपके जो हैं एक तरह से आप कह सकते हैं कि खतरा या आ, मतलब उसको बताते हैं, विपत्ति या भेद्यता को बताते हैं।
फिर risk यानी कि खतरा उत्पन्न वाले कारक कौन कौन से हैं, जैसे कूड़ा करकट का ढेर है तो ये ज़ाहिर सी बात है कभी भी आग पकड़ सकता है या बीमारी फैला सकता है। अनाधिकृत पेट्रोल, डीजल एवं ज्वलनशील पदार्थ बेचने वाली दुकानें हैं, लोग इनसे खरीद कर पेट्रोल बम बना सकते हैं और आग फैला सकते हैं। रासायनिक उत्पाद कारखाने हैं, अनधिकृत पटाखों की दुकान है, आग वाग लग जाए तो ब्लास्ट हो जाएँगे, आस पड़ोस को भी लेकर के वो डूब जाएँगे। नंगे बिजली के तार हैं, सकरी गलियाँ हैं, ये सब जो हैं वो एक तरह से आपको खतरा बढ़ा रहे हैं। और नाभिकीय रिएक्शन है घरों के लिए, घरों में क्या है खतरनाक चीज़ें, ज्वलनशील पदार्थ, मिट्टी का तेल, गैस सिलेंडर रखा हुआ है, बंद घर है, पेट्रोल एवं डीजल का घर में अनधिकृत भंडार कर रखा है आपने, गैस सिलेंडर बता ही चुके हैं, पुरानी विद्युत फिटिंग एवं खुले तार हैं, कभी भी इनसे आग लग सकती है, लकड़ी का फर्नीचर है, प्लास्टिक के दरवाजे हैं, फिटिंग एवं अन्य सामान है, अव्यवस्थित कपड़ों का ढेर है। ऐसे ही अगर कॉलेज की बात करें, विद्यालय कार्यालय में निम्नलिखित कारक खतरनाक बना देते हैं। फाइलों का ढेर लगा है, भंडार की सामग्री है, टूटा फर्नीचर रखा है, अग्निशामक उपकरणों का ना होना है, मतलब आग लग भी जाए तो पता लगा कोई उपकरण ही नहीं है, बाल्टी पानी ये सब व्यवस्था ही नहीं है। भंडार कक्ष, पुरानी विद्युत फिटिंग के कारण शॉर्ट सर्किट, पुरानी जर्जर इमारतें, ये सब जो है वो अब जर्जर भूकंप आएगा तो जर्जर इमारतें पहले ही गिर जाएँगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ जो है वो खतरे के कारक को जो है वो और अधिक बढ़ा देते हैं। तो इस तरह से आज के वीडियो में हमने ये देखा कि भेद्यता या सुरक्षा Vulnerability क्या होती है और risk, इनके बारे में हमने पढ़ लिया है। आगे अब हम नेक्स्ट में आपदा प्रबंधन स्टार्ट करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और PDF इसके डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।